जमात का टाइम हो रहा है। चले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Genetics of antibody हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। इसमें हम देखेंगे, अभी हमने जो एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर पढ़ी है ना, उसको माइंड में रखें, ठीक है। अब एंटीबॉडी की हर एक चेन को हम अलग अलग करके पढ़ेंगे कि हैवी चेन कैसे बनती है, हैवी चेन का वेरिएबल रीजन कैसे बनता है, हैवी चेन का कांस्टेंट रीजन कैसे बनता है, लाइट चेन कैसे बनती है, लाइट चेन का वेरिएबल रीजन कैसे बनता है और हैवी रीजन कैसे बनता है, फिर वापस में इकट्ठे कैसे मिलते हैं और कैसे ये सारा प्रोसेस होता है, एंटीबॉडी की प्रोडक्शन कैसे होती है, क्लास स्विचिंग कैसे होती है कि IgG से आगे IgA या वो चीज़ें किस तरह बनती है, उसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। चलें जी, Genetics of antibody पहले हम देख लेते हैं। वो कहता है सिंपल सा है, each antibody is composed of four immunoglobulin chains, of course अभी अभी हमने पढ़ा है। टू आइडेंटिकल light chains होती हैं, पता है आपको, and two identical heavy chains होती हैं। Each light and heavy chain has two regions on it, variable and constant regions. समझ आ गई ये बात, बताने की जरूरत तो नहीं है। अब बोलता है जो हैवी चेन कांस्टेंट रीजन होता है, हैवी चेन और उसका कांस्टेंट रीजन, ये ये देखें, ये हैवी चेन और उसका कांस्टेंट रीजन, ये वाला, ये वाला सारा, ये वाला हैवी चेन और उसका कांस्टेंट रीजन, उसकी बात करेगा आप। Heavy chain is distinct for each of five immunoglobulin isotypes, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात की थी कि ये आपकी हैवी चेन का जो कांस्टेंट रीजन है ये डिटरमाइन करता है कि आपका जो है ना टाइप कौन सी बनेगी isotype, and classified as IgG, IgA, IgM, IgE and IgD on the basis of Fc segments gamma, alpha, mu, epsilon and delta. ये देखें, ये देखें, ये ये देखें, ये इस तरह की एंटीबायोटिक स्ट्रक्चर थी। ये क्या है, Fc region है, ठीक है। अगर ये आपका Fc region पे लगी हो, Fc region का जो सेगमेंट है वो हो गैमा, क्या हो, गैमा, फिर आपकी क्या बनेगी, गैमा से IgG, जी भी मतलब गाफ की आवाज देता है और आपका वो भी गैमा भी किसकी आवाज देता है, गाफ की। तो अगर ये Fc segment हो गैमा, तो फिर आपका कौन सी एंटीबॉडी की टाइप होगी, IgG होगी। अगर आपका ये ये Fc segment हो alpha, तो क्या होगी, IgA, alpha A, तो alpha से ए हो गया। अगर आपका ये Fc segment हो mu, M से mu, तो आपकी IgM होगी। अगर आपका यही रीजन है epsilon ई से, तो IgE होगी। अगर यही आपका रीजन है Fc delta, तो आपका क्या होगा, IgD होगी। समझ आ गई है कि ये पांच टाइप्स किस तरह होती हैं, किस तरह बनती है, जो हमने पीछे पढ़ी। रिपीट करने की जरूरत है, पक्की बात है। चले आगे बढ़ते हैं हम लोग। रेस्पेक्टिवली हो गया। So Fc region is responsible for isotype of immunoglobulin, ये इम्यूनोग्लोबुलिन की टाइप को डिटरमाइन करता होता है। Genes for all heavy chain are present on chromosome 14। ये देख लें कि जो हैवी चेन के जो जीन्स होते हैं वो कौन से क्रोमोसोम में पड़े होते हैं, क्रोमोसोम नंबर चौदह के ऊपर पड़े होते हैं। क्रोमोसोम नंबर फोर्टीन के ऊपर ये पड़े हुए होते हैं, इसके जो जीन्स होते हैं हैवी चेन के जीन्स। अब heavy chain variable region, heavy chain के दो रीजन थे ना, ये कांस्टेंट रीजन पार्ट, अब हैवी चेन का वेरिएबल रीजन। ये देखते हैं कि इसकी जेनेटिक्स क्या होती है। अभी हम ये नहीं देख रहे कि ये बन कैसे रहा है, अब हम देख रहे हैं कि इसकी सिर्फ जेनेटिक्स क्या होती है, ठीक है। Variable region contains dozens of different variable gene segments, almost 45 in number, widely distribute diversity D gene segments, almost 23 in numbers, widely separated by J joining segments, almost 6 in numbers. ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है? इसके लिए भी डॉक्टर उमुल इसरा और डॉक्टर जवेरिया ने आप लोगों के लिए खूबसूरत सी डायग्राम स्केच की है। ये देखें, वो कहता है कि आपका जो वेरिएबल रीजन है उसके ऊपर तकरीबन ये वी से वेरिएबल हो गया, ये वेरिएबल जीन के तकरीबन 45 सेगमेंट्स होते हैं। कितने? 45। ये देखिए वी वन वी टू इसी तरह डॉट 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 45 सेगमेंट्स होते हैं। कितने होते हैं? ये आपस में वाइडली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, यानी इनके ऊपर क्या होता है, डिस्टेंस होता है दरमियान में। और इसी तरह D region, diversity region, D से डाइवर्सिटी रीजन, ये कितने होते हैं? 23 होते हैं। ये कितने होते हैं? 23 होते हैं। डी वन से ऐसे डॉट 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 23 होते हैं, ऑलमोस्ट 23 नंबर में होते हैं। और इसके बाद जे से ज्वाइनिंग रीजन्स, ये 6 होते हैं। ये कितने होते हैं? 6 होते हैं। ये आपस में क्या होते हैं? ये देखें डिस्टेंस है इनके दरमियान में, ये आपस में डिस्टेंस पर होते हैं, सेपरेटेड होते हैं। वो ये बात यहाँ पर वो बता रहा है। मैं रिपीट करूंगा इस बात को, अब मेरे ख्याल में आपको समझ आ जाएगी इजीली। कहाँ पे गया ये रहा, क्या कहता है वो, सिंपल से आपको अब समझ आ जाएगा इंशाल्लाह कि variable region contains dozens of different V variable gene segments almost 45 in number, widely separated by D diversity gene segments almost 23 in number, widely separated by J joining gene segments almost 6 in numbers. समझ आ गई ये बात? समझ आ गई क्या? इसको मैं दोबारा यहाँ पे स्ट्रक्चर पे, इस पे डायग्राम पे रिपीट करूं, इसको रिपीट करूं, इसको मैं रिपीट कर देता हूं। वो कहता है कि जो वेरिएबल रीजन होते हैं ये 45 होते हैं नंबर में और इस तरह पड़े होते हैं, एक वेरिएबल रीजन, दूसरा वेरिएबल रीजन, तीसरा वेरिएबल रीजन, और इनके दरमियान में क्या होता है, स्पेस होती है। इसी तरह डी डाइवर्सिटी रीजन, ये 23 होते हैं, ये भी इसी तरह पड़े होते हैं 23, और इनके दरमियान में स्पेस होती है। यहाँ पर हमने सिर्फ 3 बनाए हुए हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो है ना 23 तो नहीं बना सकते, पिक्चर लंबी हो जाएगी, तो डॉट डॉट करके 23 कर लें। और ज्वाइनिंग रीजन कितने होते हैं, 6 होते हैं, ठीक है। हमने 4 बनाए हुए हैं, आप यहाँ पर 6 होंगे, तो ये भी आपस में क्या होते हैं, इनके दरमियान में क्या होता है, डिस्टेंस होता है। ये सिंपल सी बात कर रहा है। तो वो कह रहा है कि ये आपकी क्या है, सारी वेरिएबल रीजन है, लाइट चेन का और हैवी चेन दोनों का, ठीक है। समझ आ गया है?
हैवी चेन का नहीं होगा, हैवी चेन का होगा, लाइट चेन में जो थोड़ा सा डिफरेंस होता है वो हम उसको देखेंगे। दोनों का होगा ये, वैसे ये दोनों का वेरिएबल रीजन होगा, हैवी चेन का भी और लाइट चेन का भी। लेकिन आपके जो उसमें जो लाइट चेन होती है उसमें ये डाइवर्सिटी वाला रीजन नहीं होता, ठीक है। हैवी चेन और लाइट चेन दोनों में ये होते हैं, लेकिन जो आपकी हैवी लाइट चेन होगी उसमें डाइवर्सिटी रीजन नहीं होगा, ठीक है। इसको हम आगे देखते हैं। चलें जी, अब देखते हैं हम लाइट चेन को। लाइट चेन का कांस्टेंट रीजन, लाइट चेन का कांस्टेंट रीजन कौन सा है? लाइट चेन का कांस्टेंट रीजन ये वाला लाइट चेन का कांस्टेंट रीजन, इसको हम देखते हैं। वो कहता है constant region of light chain is of two types, या तो कैपा होगा या फिर लैम्डा होगा, दोनों में से एक होगा, या कैपा होगा या लैम्डा होगा। The encoding genes for kappa genes, kappa chain are present on chromosome 22, while for lambda chain are present on chromosome 22। ये सॉरी आपका कैपा, कैपा चेन का कहां पे होगा? क्रोमोसोम 2 पे होगा, और लैम्डा का क्रोमोसोम 22 पे होगा इसका जीन। अब वो कहता है one of these two types will be chosen by B cells. ये बी सेल्स होते हैं ना, बी सेल्स के ऊपर क्या लगा हुआ होती है आपकी एंटीबॉडी लगी होती है। बी सेल अगर ये वेरिएबल लाइट चेन का आप कौन सा वेरिएबल रीजन बना रहे हैं, लाइट चेन का सॉरी कांस्टेंट रीजन बना रहे हैं, लाइट, लाइट चेन का कांस्टेंट रीजन बना रहे हैं, तो वो कहते हैं हमारे पास दो टाइप्स की चेन, जैसे आपके कांस्टेंट रीजन के हैवी चेन में कितनी पांच टाइप्स पड़ी हुई थी उसके पास, कौन कौन सी पड़ी हुई थी? I G, gamma, I G, mu, वो पड़ी हुई थी। इधर इसके पास कितनी टाइप्स पड़ी हुई है? दो, कैपा और लैम्डा। वो बी सेल कहता है कि मैं इनमें से एक चूज करूंगा, या तो कैपा चूज करूंगा या फिर लैम्डा चूज करूंगा। वो कहता है one of these two types will be chosen by B cells for constant region of light chain, either kappa और लैम्डा रीजन, दोनों में से एक चूज करेगा। But once B cell have chosen one type of kappa, one type let's kappa, kappa उसने चूज कर लिया है, then the other types lambda will be shut off. यानी कि अगर उसने कापा चूज कर लिया है तो यहाँ पे लैम्डा नहीं आएगा, वो क्या हो जाएगा? शट ऑफ हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। अब इस बी सेल के ऊपर एंड वाइस वर्सा, यानी कि अगर लैम्डा चूज कर लेगा तो फिर कैपा क्या हो जाएगा? शट ऑफ हो जाएगा। समझ नहीं है ये बात? आ गई है समझ कि वो एक को सिलेक्ट करेगा, या तो कैपा को या फिर लैम्डा को। अगर कैपा को सिलेक्ट कर लिया तो लैम्डा को क्या कर देगा? शट ऑफ। अगर लैम्डा को सिलेक्ट करेगा तो कैपा को क्या कर देगा? शट ऑफ कर देगा। यानी एक बी सेल के ऊपर सिर्फ एक टाइप की होगी, या तो कैपा होगी या फिर लैम्डा होगी, दूसरी नहीं होगी। So all of the immunoglobulins from any B cells, किसी भी एक बी सेल से तमाम immunoglobulins contains only one type, सिर्फ वो क्या करती हैं? एक टाइप, either kappa और lambda light chain. In humans the kappa to lambda ratio two ratio one. आपके ह्यूमंस के अंदर कैपा चेन ज्यादा होती है और लैम्डा चेन क्या होती है? कम। यानी कि दो, अगर तीन इंसान है तो दो इंसानों पे क्या होगी आपकी कैपा चेन और तीसरे इंसान पे क्या होगी? लैम्डा चेन। ये समझ आ गई है? ये हमने इसका लाइट चेन का कांस्टेंट रीजन बना लिया है। अब हम लाइट चेन का वेरिएबल रीजन बनाते हैं। वेरिएबल रीजन देखते हैं, बना नहीं रहे अभी, हम सिर्फ देख रहे हैं उसको, ठीक है। समझ आ गया यहाँ तक? रिपीट करने की जरूरत है इसको, लाइट चेन के कांस्टेंट रीजन को
अगर यहाँ पे नॉर्मेलिटी हो जाए
वो हम देखेंगे अबनॉर्मलिटी किस तरह, मसलन
मतलब दोनों अटैच हो, हो जाए।
दोनों अटैच नहीं हो सकती, वो एक ही अटैच करेगा, ठीक है, वो एक ही अटैच करेगा। अगर दोनों अटैच किसी भी सूरत में हो सकती हैं, जीन में थोड़ी एबनॉर्मेलिटी हाई है, दोनों अटैच हो गई है, तो कल हमने पढ़ा था पॉजिटिव सिलेक्शन और नेगेटिव सिलेक्शन, उसमें आपका बीसीआर, हमने कल पढ़ा था कि जब बी सेल सिलेक्ट होते हैं तो उसमें आपका बीसीआर यानी कोई भी ऊपर इम्यूनोग्लोबुलिन लग रही है उसके ऊपर, तो वो उसकी क्या हो रही थी, पॉजिटिव सिलेक्शन हो रही थी कि अगर ये ठीक बना हुआ था, अगर ये ठीक, आपने यूट्यूब से देखा था लेक्चर, कल आप क्लास में प्रेजेंट नहीं थे डॉक्टर साहब, यूट्यूब से देखा था, तो वहां पे हम लोग कह रहे थे पॉजिटिव सिलेक्शन में कि आपका जो बीसीआर है अगर ये बन गया है तो वो वाला बी सेल पॉजिटिव सिलेक्ट हो जाता है, यानी आगे सिलेक्ट हो जाता है, मैच्योर हो जाता है। लेकिन अगर वहां पर बीसीआर सही तरह से नहीं बनी थी, बनी थी तो वो क्या हो रहा था, नेगेटिव हो रहा था, उसकी किलिंग हो रही थी। उसको पहले एक चांस दिया जा रहा था कि जाओ खुद को दुरुस्त करके आओ, दुरुस्त करके आ गया तो सिलेक्ट हो गया, दुरुस्त करके नहीं आ रहा था तो उसकी एपोप्टोसिस हो रही थी, उसकी किलिंग हो रही थी। अगर यहाँ पर सही तरह से बन गई है तो सिलेक्ट हो जाएगा, अगर जीन की डिस्टर्बेंस की वजह से वो सही तरह से नहीं बनी तो इसकी क्या हो जाएगी, एपोप्टोसिस हो जाएगी, ठीक है, समझ आ गई है। चले अब हम देखते हैं कि लाइट चेन का वेरिएबल रीजन, लाइट चेन का वेरिएबल रीजन सेम वही बात, it contains the same dozens of variable gene segments of almost 30 to 35। इसके कितने होते हैं वेरिएबल रीजन, 30 टू 35 होते हैं। And joining gene segments at widely distance but diversity और डाइवर्सिटी क्या होती है, एब्सेंट होती है लाइट चेन के अंदर, इसमें डाइवर्सिटी नहीं होती। So having no diversity and only one type in the light chain, इसमें डाइवर्सिटी नहीं होती और इसमें एक ही डाइवर्सिटी क्या होती है कि मुख्तलिफ किस्म की पॉकेट्स बना सकना। फैब ये वेरिएबल रीजन जो, जो लाइट चेन का वेरिएबल रीजन है ये किस में काम आ रहा था, ये देखें ये किस में काम आ रहा था, ये पॉकेट बनाने में काम आ रहा था ना, ये वाला रीजन फैब रीजन बनाने में काम आ रहा था ना। तो स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक पॉकेट बन रही थी, लेकिन इसमें डाइवर्सिटी नहीं होती, इसमें डाइवर्सिटी होती है क्योंकि इसमें डी रीजन है, तो ये स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक पॉकेट बना लेगा, लेकिन ये स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक पॉकेट ये वाला नहीं बनाएगा बल्कि ये वाला बनाएगा, क्योंकि इसमें क्या नहीं है, डाइवर्सिटी रीजन इसमें नहीं है। समझ आ गया है? और दूसरा चेंज क्या है कि इसमें कितने हैं, 30 टू 35 वेरिएबल रीजन हैं, जबकि इसमें कितने थे, 45 वेरिएबल रीजन्स थे। ये डिफरेंस देख लें। अब हम देखते हैं generation of antibody diversity antigen independent, ये इसको ये नाम क्यों दिया गया है, ये हम आगे देखते हैं। जब हम पढ़ लेंगे फिर आप खुद कहेंगे कि हाँ इसको ये नाम दिया गया है, इसीलिए दिया गया है। अब आपका मेन टॉपिक स्टार्ट हो रहा है। अब तक आपने जो पढ़ा है हलवा था, अभी चीजें स्टार्ट हो। Synthesis of heavy chain, पहले हम हैवी चेन को बनाते हैं फिर हम लाइट चेन को बनाएंगे। अब ये हैवी चेन का जो वेरिएबल रीजन है वो कैसे बनता है, एक समझ लें, बाकी सारा आसान है। सिर्फ एक समझ लें ये पहला वेरिएबल रीजन कैसे बनता है, बाकी सारा रिपीट होगा सेम। इसको हम जो है ना डायग्राम के ऊपर समझाते हैं आसान सा। कहाँ पे गई डायग्राम, ये रही डायग्राम। ये डायग्राम समझ लें सारी, सारा कुछ हो जाएगा, कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। वो कहता है ये हमने पहले पढ़ा है कि ये सेगमेंट्स पड़े हुए होते हैं 45, ये कितने पड़े होते हैं 23, ये 6 और ये 5 टाइप्स पड़ी हुई है आपके वो एफ सी सेगमेंट्स की, C mu, C delta, C gamma, C epsilon और सी alpha, ये पड़ी हुई है 5 रीजन एफ सी के। अब यहाँ पर आपके ये जो सेगमेंट्स पड़े होते हैं ना, ये जो वी सेगमेंट, वी सेगमेंट्स हैं, डी सेगमेंट्स हैं, जे सेगमेंट्स हैं, इनके ऊपर स्पेशल सीक्वेंस होते हैं यहाँ पर इस तरह के, ये यहाँ पर स्पेशल सीक्वेंस होते हैं इस तरह के। इन सीक्वेंस को कहते हैं RSS सीक्वेंस। क्या कहते हैं? RSS, रिकम्बिनेशन सिग्नल सीक्वेंस। क्या कहते हैं? RSS से रिकम्बिनेशन सिग्नल सीक्वेंस पड़े होते हैं। अब ये सीक्वेंस किस तरह होते हैं, मैं जरा इसको खोल के बयान कर रहा हूं कि ये एक वेरिएबल रीजन है, उसके ऊपर ये जो RSS सीक्वेंस होता है ये दो चीजों पर मुश्तमिल होता है। क्या? इसका एक हेप्टामर होता है। क्या होता है? हेप्टामर। हेप्टामर का मतलब है हेप्टा से 7 न्यूक्लियोटाइड इसमें होते हैं, और एक इसका होता है नैनोमर। क्या होता है? मतलब इसमें कितने न्यूक्लियोटाइड्स होंगे? 9 न्यूक्लियोटाइड्स होंगे। ये RSS को समझ लें कि ये क्या होता है, जो ये यहां पर लगा हुआ है इसको समझ लें ये क्या होता है। ये क्या होता है? हेप्टामर और नैनोमर होता है, यानी इसमें क्या होते हैं? 7 न्यूक्लियोटाइड और 9 न्यूक्लियोटाइड, और ये इनके दरमियान में बेस पेयर्स लगे होते हैं। बेस पेयर समझते हैं ना, ये नाइट्रोजनस जो बेसेस होते हैं आपस में बेस पेयर जो बनाते हैं, एडेनिन, थायमीन और guanine, cytosine, at girls college वाले फार्मूले के जरिए, तो इनके दरमियान या तो 12 बेस पेयर्स होंगे या फिर 22 बेस पेयर्स होंगे। किसी बुक में 23 लिखा हुआ है लेकिन 22 को प्रेफर किया जाता है। अब क्या था ये? हेप्टामर था, नैनोमर था, उनके बीच में जो डिस्टेंस था वो कितना था, या तो 12 बेस पेयर या फिर 22 बेस पेयर है। ये आपका क्या होता है? RSS लगा होता है। ये यहां पर RSS। लेट्स सपोज ये आपका एक V1 है, ये आपका V2 है, तो इसके दरमियान में किस तरह लगा होता है ये ये हेप्टामर हो गया, ये नैनोमर हो गया, तो ये इसके दरमियान में स्पेस होगी, या तो 12 बेस पेयर होगा या फिर 22 बेस पेयर होगा। तो इस तरह ये यहाँ पर लगे हुए होते हैं आपके RSS सिग्नल लगे हुए होते हैं। समझ आ गया RSS सिग्नल? अच्छा, उसके बाद ये RSS सिग्नल यहाँ पे लगे हुए होते हैं। उसके बाद आपका एक एंजाइम होता है जिसका नाम है RAG enzyme, RAG enzyme. इसको बोलते हैं recombination activating, recombination activating gene enzyme, recombination activating gene enzyme. ये एंजाइम आता है, इस R R R S S signal को रिकॉग्नाइज करता है, इसको पहचानता है और इसको पहचान के इनमें से कोई एक उठा लेगा। लेट्स सपोज इसे यहाँ पर वी टू उठा लिया और यहां से भी कोई एक उठा लेगा, डी वन उठा लिया और यहां से भी कोई एक उठा लेगा, लेट्स सपोज जी थ्री उठा लिया। इनमें से एक एक उठा लेगा, एक एक उठा के इनको एक दूसरे के करीब रखेगा। इस तरह इन दूसरे के क्या करेगा, करीब रखेगा। R A J, R A G enzyme इनके, इनको क्या करेगा, एक दूसरे के करीब रखेगा। लेकिन करीब कैसे रखेगा, RSS को कैसे पहचानता है? मैंने कहा है कि इसके ऊपर बीच में या तो 22 बेस पेयर होते हैं या फिर 12 बेस पेयर होते हैं। ये आपका आर ए जी एंजाइम इनको जो रिकम्बाइन करता है, इकट्ठे आके मिलाता है, ये एक रूल के जरिए मिलाता है जिसे कहते हैं 12-22 base pair rule, base pair rule. इस रूल के जरिए इनको आके आपस में मिलाता है। अब लेट्स सपोज दैट कि ये वाली जो दो स्पेस थी इनके दरमियान 12 बेस पेयर्स थी, इनके दरमियान भी 12 थी, इनके दरमियान क्या थी 22 थी, इनके दरमियान क्या थी 22 थी, इनके दरमियान क्या थी 12, 12 और क्या थी 12। अब ये किसके जरिए आके मिलाता है 12 22 बेस पेयर्स। क्या मतलब है? वो कहता है कि आपका आर ए जी जो एंजाइम है ये सिर्फ उन सेगमेंट्स को मिलाएगा, यानी कि 12 को 22 के साथ मिलाएगा या फिर 22 को 12 के साथ मिलाएगा। ऐसा नहीं है कि वो 12 को 12 के साथ मिला दे, ये 12 को 12 के साथ नहीं मिलाएगा, 22 को 22 के साथ नहीं मिलाएगा। क्या करेगा, 12 को 22 के साथ, 22 को 12 के साथ मिलाएगा, 12 को 12 के साथ, 22 को 22 के साथ। इसे क्या कहते हैं, 12 22 बेस पेयर रूल बोलते हैं। 12 22 बेस पेयर रूल समझ आ गया है, पक्की बात है। अब मैं इसको दोबारा से शक्ल में वापस आ जाऊं कि क्या होती है ये। अच्छा, अब आपका आर ए जी एंजाइम आएगा, इसके ऊपर इस तरफ क्या लगे हुए थे, RSS लगे हुए थे, 12 base pair 22 base pair इसमें डिस्टेंस था। अब आपका आर ए जे आएगा, इनमें से कोई भी एक उठा लेगा, लाजमी नहीं है कि वी टू उठाए, वी वन उठा सकता है, वी फोर्टी फाइव उठा सकता है, इनमें से कोई एक उठा लेगा। लेट्स सपोज यहाँ पे हमने वी टू उठाया हुआ है, उसको उठा लेगा, और किसको उठा लेगा, यहां से डी, डी टू को किस रूल के जरिए कि इनके दरमियान 12 था, इसके दरमियान 22 स्पेस थी, इसको उठा लेगा। यहां से डी वन को उठा लिया, यहां से जे थ्री को उठा लिया, इनको आपस में क्या कर देगा, इकट्ठे मिला देगा, इकट्ठा कर देगा ना, रिकम्बाइन कर देगा, कॉम्बिनेशन कर देगा, इनको इकट्ठे मिलाएगा। अच्छा मुझे बताएं, जब ये इनको आपस में रिकम्बाइन करेगा, इकट्ठे करेगा इस आर एस सिग्नल को पहचान के, तो इनके दरमियान में जो सेगमेंट्स थे, यहां से इसने वी टू उठाया ना, तो वी टू से लेकर वी फोर्टी फाइव तक ये सेगमेंट्स तो रहते हैं, रहते हैं ना। और इसने यहां से कौन सा उठाया है, डी वन उठाया है, इसके बाद ये सेगमेंट्स भी रहते हैं दरमियान वाले। तो ये सेगमेंट्स क्या होते हैं, इस तरह लूप की शक्ल में आ जाते हैं। इस तरह ये देखें, ये क्या बन जाती है इसकी, ये लूप बन जाती है, बनी हुई है ना लूप। ये लूप यानी ऐसे ऐसे हो ना, एक कोई भी आप ले लें, ऐसे आपके पास कोई भी ऐसे धागा हो या कुछ भी हो, लूप शक्ल का हो, उसको आप चाहते हैं कि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट में मिला दो। आप इन पॉइंट्स को जब आपस में मिलाएंगे, ये पॉइंट्स तो मिल जाएंगे, लेकिन ये दरमियान वाला था इस तरह लूप नहीं बन जाएगी। तो ये यहां पर इस तरह की क्या बन जाती है, ये लूप बन जाती है कि बाकी रीजन्स आपस में मिल गए, लेकिन दरमियान वाले रीजन्स क्या बन जाती है, लूप बन जाती है। यहां तक चीजें समझ आ गई हैं, रिपीट करने की जरूरत है? पक्की बात है, रिपीट कर दूं? जोर से बोला करेंगे, करें या ना करें? नहीं करूं? चलें आगे बढ़ते हैं। शर्म ना किया करें, बता दिया करें। आप लोग यहां पर समझने के लिए आए हुए हैं, तो चले मैं रिपीट कर देता हूं। वेरी गुड। ये ऐसी बात नहीं होती, यहाँ पर आप लोग इतना सफर करके क्यों आए हुए हैं, इतनी देर से क्यों बैठे हुए हैं, ताकि आप लोगों को चीजें समझ आ जाए। इस तरह मेरी भी चीजें मजबूत होती जाती हैं बार बार जाना करने से। क्या होता है कि 45 सेगमेंट्स वी लगे होते हैं, 23 डी लगे होते हैं और जे सिक्स लगे होते हैं। आपका इनके साथ आर एस एस सेगमेंट लगा होता है, ठीक है, जो कि मैंने बता दिया है कि ये क्या होता है, सीक्वेंस होता है, ठीक है, जिसको पहचानना होता है, 12 बेस पेयर या 22 बेस पेयर होता है। अब आपका आर ए जी एंजाइम आएगा और 12-22 रूल के जरिए इनको आपस में मिला देगा। जैसे ही मिलाएगा तो बीच वाला क्या बन जाएगा, लूप बन जाएगा। लूप बन चुकी है अब। अब आगे देखें, आगे क्या होता है, ये देखिए यहाँ पे वो कह रहा है R A G enzyme recombine the particular V D J segment, यानी पार्टिकुलर जो मखसूस है उनको उठाएगा और उनको रिकम्बाइन करेगा with the help of R S S signal through 12-22 base pair rule and the remaining V D J segments जो बाकी रह गए हैं बिटवीन पार्टिकुलर VDJ segments. ये बात समझ आई है कि हमारे पार्टिकुलर कौन से थे, वी टू पार्टिकुलर है हमारा, डी वन पार्टिकुलर है और जे थ्री ये पार्टिकुलर है। ये पार्टिकुलर VDJ segments के बीच वाले जो सेगमेंट्स रह गए, ये वाले रिमेनिंग, इनको क्या कर देगा वो, वे form the hair pin loop. ये इस तरह के हेयर पिन लूप बना देंगे। समझ आ गई ये बात? आगे देखें, R A G enzyme also cuts the hair pin loop. अब वो इस हेयर पिन लूप को यहां पे क्या कर देगा, कट कर देगा। जो हिस्सा ऊपर पड़ा हुआ था उसको क्या कर देगा, कट कर देगा। And remove the R S S, और जो आर एस एस सिग्नल यहाँ पे लगे हुए थे वो भी इसी हेयर पिन लूप में चले जाएंगे, वो भी क्या हो जाएंगे, कट हो जाएंगे, बाहर निकल जाएंगे। And removing V D J segments between the particular segments, और ये जो बीच में जो सेगमेंट्स आ रहे थे ये वाले सारे, ये भी क्या हो जाएंगे, ये ये एक लूप बन गए थे ना, ये यहाँ पे कट लगेगा, सारे क्या हो जाएंगे, बाहर रिमूव हो जाएंगे, सारे बाहर निकल जाएंगे। तो इस तरह ये सेगमेंट्स क्या हो जाते हैं आपके, बाहर निकल जाते हैं। अब क्या होता है, अब ये जीन हम पढ़ रहे हैं ना, जीन पढ़ रहे हैं ना हम, ये जीन के ऊपर सारे सेगमेंट्स हैं। जीन क्या होता है, डबल स्टैंडर्ड होता है ना, ऐसे ऐसे डबल स्टैंडर्ड होता है ना। अब यहाँ पर ये डबल स्टैंडर्ड था, let's suppose ये इस तरह का डबल स्टैंडर्ड था, ठीक है। अब यहाँ पर ये लूप बनी थी, यहाँ पर ये दो पॉइंट्स बने थे और इस तरह डबल स्टैंडर्ड लूप बनी थी इस तरह। अब यहाँ पर जब लूप कट होगी तो ये इस तरह नहीं रह जाएगा, डीएनए इस तरह रह जाएगा ना। अब ये आपस में इस तरह मिल जाता है, ये आपस में ऐसे मिल जाते हैं। ये देख लें, ये मैं कलर जरा चेंज कर लूं, ये मैं इसको ये कलर कर लेता हूँ। ये देखें, ये देखें, ये देखें, मिल गए आपस में। ये फिर यानी इस तरह डबल स्टैंडर्ड था, इस तरह डबल स्टैंडर्ड था, लूप बनी, ये डबल स्टैंडर्ड लूप बनी। अब ये डबल स्टैंडर्ड लूप क्या हो गई है, कट हो गई है। जैसे ही कट होगी तो रिमेनिंग ऐसे नहीं रह जाएगा, ठीक है। अब ये आपस में ये ऐसे मिल जाएंगे और ये ऐसे मिल जाएंगे, तो ये देखें इस तरह का बन जाएगा। समझ आ गई है। लेकिन हमने क्या करना है, इनको फिर आपस में दोबारा आपस में मिलाना है। कैसे मिलाएंगे हम लोग, यहां पर हम कैसे मिलाएंगे, यहां पर आपका एक और एंजाइम आएगा। कौन सा एंजाइम आएगा, आर्टेमिस एंजाइम आएगा। Creates asymmetrical cleavage. Asymmetrical cleavage का क्या मतलब है, एसिमेट्रिकल क्लीवेज का मतलब है कि जब वो इनको कट करेगा, इनको ये बीच वाली जगह इनको जब कट करेगा तो आप में से जो ये इस तरह दो लाइनें थी ना इस तरह, तो एक लाइन बड़ी रह जाएगी चेन, एक चेन छोटी रह जाएगी। कटिंग कुछ इस तरह की होती है कि एसिमेट्रिकल, यानी बराबर कटिंग नहीं होती, एसिमेट्रिकल कटिंग होती है। एक चेन बड़ी रह जाती है और एक चेन छोटी रह जाती है। अब जो चेन छोटी रह गई है वहां पर आपका ये एंजाइम आता है टी डी टी, ठीक है। ये एंजाइम का नाम मुझे भूल रहा है, ऊपर हम देख लेते हैं। हाँ, ये टर्मिनल डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज एंजाइम होता है। ये आपका एंजाइम आएगा और ये आपका एंजाइम आके क्या कर देगा, इसको जो चेन छोटी थी उसके ऊपर क्या लगा देगा, आपके इजाफी न्यूक्लियोटाइड्स ऐड कर देगा। और एक्सोन्यूक्लियस एंजाइम आएगा कि जो चेन, ये जो चेन बड़ी थी और उसमें अनपेयर्ड सेगमेंट थे, यानी कि ये इनमें से ये देखें एक चेन बड़ी थी, यहाँ पर टी लगा हुआ था और यहाँ पर ऊपर जी आ रहा था। टी किस, किसके साथ बॉन्ड बनाता होता है,
ग्वानिन के साथ।
टी एडिनिन के साथ। फार्मूला याद करें ना, एट गर्ल्स कॉलेज, ये वाला एट गर्ल्स कॉलेज, ये तो मेरे ख्याल में आप, आपको तो नहीं भूलना चाहिए ना, एट गर्ल्स कॉलेज है। तो एट एडेनिन थायमिन के साथ, गुआनिन साइटोसिन के साथ बॉन्ड बनाता होता है, ठीक है, ये नहीं भूलना चाहिए। तो थायमिन को ए के साथ, लेकिन यहाँ पर क्या लग रहा है, जी लग रहा है। अगर इस तरह की अनपेयर्ड आ जाएगी नाइट्रो, नाइट्रोजनस बेस, तो आपका एक्सोन्यूक्लियस आके उनको क्या कर देगा, रिमूव कर देगा, इनको कट करके बाहर उठा लेगा, इनको लेके चला जाएगा। तो अब जो चीजें जिनकी कमी थी उनको टी, टी डी टी ने लगा दिया, और जो इजाफी थी अनपेयर्ड थी उनको एक्सोन्यूक्लियस ने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। अब ये जो छोटी चेन और बड़ी चेन बनी थी, वो छोटी चेन और बड़ी चेन नहीं रह जाएंगी, बल्कि क्या हो जाएंगी आपस में इस तरह बराबर हो जाएंगी और मिल जाएंगी। तो इस तरह आपके ये सेगमेंट्स मिल चुके हैं, वी टू, डी वन और जे थ्री मिल चुके हैं, ठीक है। अब इसमें से ये तो बन गया, ये, ये तो बन गया आपके ये वाले वेरिएबल रीजन और साथ में आपके कांस्टेंट रीजन, ये कांस्टेंट रीजन पड़ा हुआ है ना, Fc region, इसमें से कोई एक वो उठा लेगा, सी mu उसने उठा लिया है, ये सी mu उसने लगा दिया है, तो ये सी mu यहाँ पे ये लगा हुआ है, सी mu है तो टाइप कौन सी बनेगी, आई जी एम। तो इस तरह आपकी एक क्या बन गई है, antibody बन गई, जो कि कौन सी थी, IgM थी। समझ आ गई है कि ये IgM किस तरह बनी है? रिपीट करने की जरूरत है? एनीवन वांट्स रिपीट करूं मैं? चलें जी, गुड हो गया। अब हम इसकी जरा, अच्छा इसी तरह ये एक IgM बनी है, इधर क्या बन रही है, ये IgD बन रही है, ये इसने यहां से क्या उठा लिया, delta उठा लिया, तो क्या बन जाएगी, IgD बन जाएगी। तो इस तरह ये डिफरेंट बनती है, बाकी प्रोसेस सारा सेम है, वही प्रोसेस है, सारा सेम हो रहा है, सारा सेम हो रहा है, वेरिएबल रीजन पे सेम हो रहा है, बस यहां से उसने डिफरेंट Fc portion उठाया है तो टाइप उसकी चेंज हो गई है। समझ आ गया है? रिपीट करने की जरूरत है? अब रीडिंग कर लेते हैं, खुद ब खुद रिपीट हो जाएगा, ठीक है। खत्म हो गया टॉपिक, यही था, बस रीडिंग करेंगे इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। वेरिएबल रीजन की सिंथेसिस कैसे होती है? इन दी सिंथेसिस ऑफ, जहां पे, जहां पे मैं ऐसे रीडिंग करता जाऊंगा, जहां पे लाइन समझ ना आए मुझे रोक लेना, ठीक है। In the synthesis of variable region of H chain heavy chain, one particular V region एक उठाया जाएगा आउट ऑफ 45, 45 में से एक is translocated उठाया जाएगा to lie close to one particular D region out of 23 and one particular J region out of 6 with the help of RSS. RSS is the recombination signal sequence of heptamer 7 nucleo-, nucleotide, alhamdulillah, I'm sorry, 7 nucleotides and nanomer of 9 nucleotides separated by 12 or 22 base pair. समझ आ रहा है ना? And guide the enzyme complex RAG to V, D and J segments during formation of variable region. समझ आ रही है चीजें? RAG enzyme is a recombination activating gene that rearrange and recombine the VDJ segments on the basis of 12 to 22 base pair. RAG enzymes ये क्या होता है, रूल क्या होता है? RAG enzyme only adds 12 base pairs R, RSS to 22 base pairs, RSS or 22 base pair RSS to 12 base pair. It does not add 12 to 12 base pair RSS or 12 22 to 22 BP, uh, base pair RSS. समझ आ गई है? समझाने की जरूरत है दोबारा?
चलें जी आगे देखें। अब Junctional diversity क्या होती है, जो कि अभी हमने देखी है, क्या होती है? When RAG enzyme translocate the particular VDJ segment, यानी उनको जब करीब करीब लाता है to lie close to each other, then the remaining VDJ segments present between the VDJ segments, जो उनके दरमियान में पड़े होते हैं ना, will form a hairpin loop। समझ आ गई ये बात कि इस तरह होते हैं ना, इस तरह, तो ये दरमियान वाले इन दो पॉइंट्स को मिलाया तो ये क्या बन जाएगा, हेयर पिन लूप बन जाएगी। तो दरमियान वाले क्या बना देते हैं, हेयर पिन लूप बना देते हैं। उसके बाद Artemis enzyme cause asymmetrical, sorry ये यहाँ पर बुक में थोड़ी मिस्टेक है, यहाँ पर आर्टेमिस एंजाइम नहीं होता, आर ए जी एंजाइम होता है। कौन सा? R A G enzyme causes asymmetrical, बल्कि इससे पहले आर ए जी एंजाइम आएगा, इस लूप को कट करेगा, ठीक है। जब ये लूप कट हो जाएगी उसके बाद इस तरह बन, इस तरह बन रहे थे ना, इस तरह, इस तरह बन रहे थे ना, तो फिर आपका आर्टेमिस आएगा, ये causes asymmetrical cleavage of this hairpin loop नहीं आएगा यहाँ पर, रिमूव्स वाला ये आर ए जे कर, कर दिया, ये भी हो गया, क्रिएट्स वन, हाँ ये है, creates one long and one short chain and open the VDJ segments to combine with each other. तो इनको ये क्या कर देगा, ओपन कर देगा, इस तरह क्या कर देगा इनको, ओपन, इस तरह ओपन कर देगा, इस तरह क्या कर देगा, ओपन कर देगा। VDJ new junctional diversity on will occur. तो यहाँ पर Junctional diversity किस तरह अकर होती है, ये खुल गए ना, तो यहाँ पर कैसे होती है कि TDT terminal deoxynucleotide transferase adds nucleotides at short chain because of asymmetrical cleavage. अब ये नई चीजें यहाँ पे डाल रहा है ना, तो डाइवर्सिटी हो जाएगी, चेंजमेंट्स हो जाएगी, नई चीजें आ रही है ना, जब कोई नई चीज आती है तो डिफरेंट नहीं हो जाती, तो डाइवर्सिटी आ जाएगी। Exonuclease removes the unpaired nucleotides from the long chain because of asymmetrical cleavage, और ये चीजों को रिमूव कर दे रहा है, कुछ चीजें रिमूव हो रही हैं, कुछ क्या हो रही है, तो क्या हो जाएगी, डाइवर्सिटी हो जाएगी। Ligase enzyme will fill the gaps and join the VDJ segments with each other, creating a junctional diversity. Ligase enzyme का काम क्या होता है कि दो चीजों को जोड़ देना। अब ये इन दो चीजों को क्या कर देगा, इस तरह जोड़ देगा, तो इस तरह आपका आपके क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। तो इस तरह इसको क्या बोलते हैं, हमने क्या नाम दिया था इसको, Genetics of antibody diversity. तो एंटीबॉडी की डाइवर्सिटी हो रही है कि डिफरेंट एंटीबॉडीज की पॉकेट बन रही है कि डिफरेंट पॉकेट बन रही है उसकी, ठीक है, डिफरेंट, क्योंकि डाइवर्सिटी हो रही है वहां पर, तो डिफरेंट एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी पॉकेट बन रही है। लेकिन ये एंटीजन एंटी इंडिपेंडेंट है, क्या यहां पर उसने एंटीजन को देख के चेंजमेंट्स की है? नहीं, तो एंटीजन कहीं आ ही नहीं रही, तो विदाउट एंटीजन वो अपनी चेंजमेंट्स कर रहा है, डाइवर्सिटी कर रहा है, तो ये क्या है, एंटीजन इंडिपेंडेंट डाइवर्सिटी है, लेकिन डाइवर्सिटी है। अब कांस्टेंट रीजन किस तरह बनता है, ये वेरिएबल रीजन हो गया। One of these constant heavy chains type will be selected, कोई भी एक सिलेक्ट की जाएगी on the base of gamma, alpha, mu, epsilon और delta regions and delta Fc segments and connected with the variable heavy chain. Variable जो चेन बनी थी उसके साथ हमने कनेक्ट किया था ना, उसको जाके उसके साथ कनेक्ट होगा, resulting in the formation of complete heavy chain, तो कंप्लीट हैवी चेन बन जाएगी। If C mu is selected to connect with variable region, variable region, then the resulting Then the resulting immunoglobulin will be IgM. अगर C mu आके मिलेगा तो क्या बनेगी? IgM and same as for the others, दूसरों के लिए। In the same way the second heavy chain will be synthesized and the connected with each other by disulfide bonds at the hinge region. Hinge region याद है? वहां पे डाइसल्फाइड बॉन्ड बन रहे थे आपस में, इस तरह दो हैवी चेन बन के क्या बना देंगे? हिंग बॉन्ड बना देंगे, साइड डाइसल्फाइड बॉन्ड बना देंगे। तो इस तरह दो हैवी चेन आपस में मिल गई, दो हैवी चेन बन गई है। अब हम आते हैं, अच्छा यहां पर एक और चीज है, Why are IgM and IgD the first antibodies to be produced? ये आपकी बी सेल है ना, इसके ऊपर कौन सी एंटीबॉडी लगी होती है? IgM या फिर IgD लगी होती है। ये इसकी सरफेस पे क्यों लगी होती है? ये आंसर को ना देखें, बताएं। इस, इस डायग्राम में आंसर है, इस डायग्राम में आंसर है। नहीं समझ आ रहा?
gamma और alpha उसकी वजह से, बाइंडिंग साइट की वजह से।
ये देखें, ये देखें, ये जो पड़े हुए हैं पांच टाइप्स, इनमें से कौन सी टाइप इसके करीब पड़ी हुई है? सी mu पड़ी हुई है ना, तो मतलब इसके चांसेस मिलने के ज्यादा है। तो ये पहले आके मिलती है, क्योंकि पहले होता है वो पहले आता है, ये पहले पड़ा हुआ है तो पहले कौन सी बन जाती है? IgM बन जाती है। फिर उसके बाद कौन करीब पड़ा हुआ है? IG delta पड़ा हुआ है तो IgD बन जाएगी। तो इसीलिए आपकी IgM और IgD पहले बनती हैं और वो बी सेल की सरफेस पर होती है। ये कंसेप्ट समझ आ गया है कि IgM और IgD हम आज तक पढ़ते आए हैं कि बी सेल की सरफेस पर होती हैं, क्यों सरफेस पर होती हैं, पहले क्यों बनती हैं, तो इस तरह बनती है। ठीक है, समझ आ गया है? तो ये आंसर देखिए, आंसर देखिए जरा पढ़ें। The newly synthesized VDJ region is close to C mu and C delta as compared to C gamma, C alpha and C epsilon Fc segment. ठीक है, अब हम देखते हैं synthesis of light chain, बिल्कुल सेम है। In the same process light chain synthesis, जैसे वो synthesis हुई है बिल्कुल वैसे, but keep in mind the variable regions of light chain have absence of D region. मैंने पहले बताया था उनमें डाइवर्सिटी नहीं होती। So no diversity and V regions are almost 32, और वहां पर कितने थे? 42, 40, 45 थे, यहाँ पर 32 35 है। Versus heavy chain have 45 in numbers. Finally H and L chains are synthesized, दोनों बन गई है ना अब, as separate peptides folded and assembled randomly in the cytoplasm of B cells by means of disulfide bonds. ये इनके दरमियान डाइसल्फाइड बॉन्ड था, कहाँ गई? ये देखें, ये वाला, ये, ये कौन सी बनी? हैवी, और ये लाइट, इनके दरमियान में ये डाइसल्फाइड बॉन्ड, ये वाला, तो ये डाइसल्फाइड बॉन्ड इनके दरमियान में बन जाएगा। तो इनके दरमियान डाइसल्फाइड बॉन्ड बन जाएगा to form H two L two units, यानी दो हैवी चेन दो light chain. And oligosaccharide sugar is added to the Fc segment of H chain, और ये किसके साथ, इसके साथ क्या लग जाएगा? शुगर लग जाएगी Fc chain के साथ, ताकि पैथोजन को अट्रैक्ट कर सके। एंड BCR, यानी ये BCR या फिर इम्यूनोग्लोबुलिन एक ही चीज होती है। अब ये BCR उसका बन चुका है, एंटीबॉडी बन चुकी है। Antibody molecule is transported on the surface of बी सेल, उसके सरफेस पर जाके ये लग जाती है कि ये बन चुकी है। अब आपने एंटीबॉडी बना ली है। समझ आ गई है? समझ आ गई है ये किस तरह होती है? अब नेक्स्ट छोटी सी चीज रहती है, वो क्या होती है? Generation of antibody specificity, antigen dependent है। अभी ये एंटीजन डिपेंडेंट है। ये किस तरह होती है? ये होती है somatic hypermutation, variable region पर होती है। सोमैटिक सेल तो ये सेलुलर मैकेनिज्म होता है। ये क्या होता है ये देखें यहां पर। अब एंटीजन आई है इस तरह की, ये क्या आई है? एंटीजन आई है। ये एंटीजन पहले यहां पर आई, अब ये बी सेल पड़ा हुआ था, इस बी सेल के पास बहुत सी क्या पड़ी हुई थी, ये बी सेल थी, टाइप इसकी एक ही थी, let's suppose that इसकी IgM थी, क्या थी? IgM। अब कहेगा IgM यानी मेरा Fc segment तो एक ही है, सेम है, लेकिन मैं अपना फैब सेगमेंट चेंज करूं, फैग सेगमेंट फ्रेगमेंट चेंज करूं। क्यों चेंज करूं? ताकि जिस तरह की एंटीजन आई है मैं उसी तरह का फैग, फैब फ्रेगमेंट अपना बना लूं, उसी तरह की पॉकेट बना लूं और उसको क्या कर लूं, अपने अंदर फिट कर लूं। तो ये एंटीजन के ऊपर डिपेंड कर रही है ना, तो इसलिए इसे बोलते हैं एंटीजन डिपेंडेंट। तो ये कैसे करता है, ये बेसिकली कैसे करता है, ये जैसे ही उसको देखेगा कि एंटीजन की शक्ल इस तरह की आ गई है, तो ये अब इसके पास बहुत सी पड़ी हुई होती है, ये इसको भेजेगा, ये अडाप्टेशन इसने, इसमें होती है बेसिकली पॉइंट म्यूटेशन होती है छोटी सी। वेरिएबल रीजन में क्या होता है, VDJ segments पड़े होते हैं ना, ये पड़े होते हैं ना वेरिएबल रीजन में VDJ segments, और इनमें बेस पेयर्स होते हैं। ये पॉइंट म्यूटेशन करेगा, यानी यहाँ पर टी और ए के दरमियान बॉन्ड बन रहा था अगर एक, बाकी इधर पड़ी हुई है, इधर भी पड़ी हुई है, इस जीन में पड़ी हुई है बहुत ज्यादा, ठीक है। यहाँ पर गुआनिन पड़ी हुई है, साइटोसिन पड़ी हुई है, एडेनिन, थायमिन और बहुत से पड़े हुए हैं। वो इसकी पॉइंट म्यूटेशन करेगा, यानी एक पॉइंट को यहां से स्किप कर देगा। क्या कर देगा? या स्किप कर देगा या फिर एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड कर देगा, या फिर एक्स्ट्रा ला के इसमें ऐड कर देगा। लाजमी नहीं है कि इसको स्किप करे, इसको भी स्किप कर सकता है, इसको भी ऐड कर सकता है। जब एक एक्स्ट्रा चीज ऐड करेगा तो इसकी जो जो पॉकेट थी ये वाली, इसमें क्या आ जाएगी, चेंजमेंट आ जाएगी। Fc region सेम रहेगा, लेकिन फैब रीजन की जो पॉकेट थी उसमें क्या आ जाएगी, चेंजमेंट। देखिए मैं रिपीट कर रहा हूं, एंटीजन आई है ये वाली, इसके पास ये वाली एंटीबॉडी इस शेप की पड़ी हुई थी, ये भी IgM है, ये भी IgM है, ये भी IgM है, यानी इसका कांस्टेंट रीजन सेम है। इसने इसको देखा, इसके पास ये वाली पड़ी हुई थी, इसने कहा जरा जाओ बी सेल, तुम्हारे ऊपर IgM है, इसको जरा करो, तुम्हारे ऊपर फिट बैठती है, ये इस तरह ये ये गया। अब वो कहता है ये आई, ये अब गोल टाइप था, ये गया, कहता है नहीं यार ये मेरे ऊपर जो है ना फिट नहीं बैठ रही, ये मेरे ऊपर फिट नहीं बैठ रही। तो ये देखें गोल इसके ऊपर फिट, ये देखें ये तो इस तरह की है, नुकीली सी है, ये गोल है, इसके ऊपर फिट नहीं बैठ रही, ये बैड म्यूटेशन है, अच्छी म्यूटेशन नहीं है, फिट नहीं हो रहा। ये फिर म्यूटेट करेगा, एक और म्यूटेशन करेगा, इसी तरह पॉइंट म्यूटेशन करेगा। अब इस तरह की एंटीबॉडी बन गई है, ये इसमें आके बैठेगी कुछ हद तक, यहां से तो फिट बैठ रही है, यहां से फिट तो ये क्या है, मॉडरेट म्यूटेशन है कि हाँ कुछ ठीक बन गई है। वो कहता है मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे बेटर चाहिए। ये मजीद म्यूटेशन करेगा तो इस तरह की बन जाएगी। ये अब क्या है, गुड म्यूटेशन। अब यहां पर एंटीजन आके फिट आके बैठ रही है, फिट बैठ रही है ना, तो इस तरह ये उसमें क्या कर रहा है, चेंजमेंट्स कर रहा है। उसका देखें फैब रीजन तो चेंज हो रहा है, फैब रीजन क्या उसका Fc region change हो रहा है? नहीं, Fc region same है, फैब रीजन चेंज चेंज हो रहा है पॉइंट म्यूटेशन के जरिए। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ये क्या है आपके पास, somatic hypermutation. Mutation mutation हो रही है, हाइपर ज्यादा म्यूटेशन हो रही है। पहले म्यूटेशन की देखा फिट बैठ रहा है, नहीं, एक और म्यूटेशन की, एक और म्यूटेशन की, जब तक फिट नहीं बैठेगा वो म्यूटेशन करता रहेगा। और ये सोमैटिक म्यूटेशन क्यों है? क्योंकि बी सेल, सोमैटिक का मतलब होता है सेल, ये सेल जो है ना खुद म्यूटेशन कर रहे हैं, तो इसलिए क्या बोलते हैं, somatic hypermutation. कल परसों जब हम पढ़ रहे थे B and T cells functions, तो वहां पर हाइपर म्यूटेशन का लफ्ज आया था, वो अब क्लियर हो गया है कि इस तरह वो स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाते होते हैं। समझ आ गई ये चीज? अब रीडिंग करते हैं, आसान सा। It is a cellular mechanism, क्योंकि सोमैटिक आ गया है, by which immune system B cells adapt to the new foreign antigen. जब नई एंटीजन आती है उसको अडॉप्ट करते हैं, कॉन्फ्रंट एंटीजन, उसके साथ फेस टू फेस राब्ता करते हैं, उसके साथ। चार्जर डेड हो रहा है, मैं चार्जर लगा लूं, इसका बंद ना हो जाए। खाली जरा मोबाइल की लाइट ऑन करना, मोबाइल की लाइट ऑन करना, जल्दी से बंद हो जाएगा ये, बल्कि हो गया,
एहतियात हो गया।
हो गया। चले जी, ये एंटीजन बाहर से आया, उसको कॉन्फ्रंट किया, फेस टू फेस उसके साथ राब्ता किया, and mutate its own gene. पहले उसके साथ राब्ता किया कि ये उसके साथ फिट नहीं बैठ रहा, फिर अपने जीन को क्या करेगा, म्यूटेट कर म्यूटेट करेगा on variable region of antibody and cause slight changes in the structure of variable region of Fab region for better binding of antigen, ताकि ये जो आपकी बैक्टीरिया या एंटीजन है वो फैब रीजन पर बेटर तौर पर बाइंड कर सके। Mutation here is point mutation, mutation in only one base pair. अब so almost 10 to the power 6 B cells with different variety of Fab regions but same Fc region. Fc region same है, है IgM, लेकिन उसके फैब रीजन कितने होंगे, 10 to the power 6, इतने नंबर में बी सेल्स पड़े होंगे कि एक बी सेल के पास IgM भी आगे इतने टाइप्स की पड़ी हुई है, मखसूस पॉकेट पड़ी हुई है उसकी इस म्यूटेशन की वजह से। दिस गिव्स एक्चुअल स्पेसिफिसिटी, कि स्पेसिफिक एंटीजन के लिए specific antibody to the pool of circulation, uh, pool of circulating B cells. Each immunoglobulin responsive B cell bears a lot of copies of the Fab region with the same BCR on its surface. यानी सेम Fc region होगा, सेम एंटीबॉडी टाइप होगी, लेकिन फैब रीजन क्या होगा, डिफरेंट होगा। That can react with one antigen and are closely related groups of antigen, ठीक है, जो closely related group of antigen होंगी उनके साथ बाइंड करेगी। Therefore hypermutation causes affinity maturation. Affinity maturation क्या होती है, ये भी कल परसों हमने पढ़ा था, बी एंड टी सेल्स के फंक्शन में ये लफ्ज आ रहा था। मैंने कहा था कि the process by which immune system produces antibodies of higher affinity during response to antigen, कि स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी बन रही है, ये क्या होती है, एफिनिटी मैच्योरेशन होती है। समझ आ गया है, पक्की बात है। अब छोटा सा रह गया है क्लास स्विचिंग। हमने ऊपर से तो पढ़ दिया था कि ये वाला हिस्सा चेंज होगा तो क्लास स्विच हो जाएगी, वो बेसिकली होते कैसे, आपने पढ़ लिया, जस्ट रीडिंग कर लेते हैं। Activation of B cells by T helper cell 2, ये याद है बी सेल्स की एक्टिवेशन कौन करते थे? मैं रिपीट करता हूं, यहां पर मैक्रोफेज था, पैथोजन इसके अंदर दाखिल हुआ, ये किसको एक्टिव कर रहा था? टी सेल को। टी सेल्स की 4 टाइप्स पढ़ी थी, T helper cell 1, T helper cell 2, T helper cell 17, T regulatory cells. इसमें से टी हेल्पर सेल 2 क्या कर रहा था? इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 4 और इंटरल्यूकिन वो किसके पास जा रहे थे? बी सेल के पास। उनको एक्टिव करके क्या बना रहे थे? एंटीबॉडीज बना रहे थे। तो ये T helper cell 2, activation of B cells by T helper cell 2 और टी सेल इंडिपेंडेंट एक्टिवेशन। एक और भी एक्टिवेशन होती थी कि ऊपर से पॉलीसेकेराइड्स इसकी बीसीआर के ऊपर डायरेक्ट आके मिलता था यहां पर, याद है वो activation causes this isotype class switching. इसकी क्या कराता है? क्लास स्विचिंग कराता है। यानी अगर इंटरल्यूकिन 4 है, इंटरल्यूकिन 4 है तो फोर जी ई बनेगी। यहां पर ऊपर कौन सी लगी हुई है स्पेस पर, सरफेस पर आई जी एम। अगर इंटरल्यूकिन 4 आएगा तो बेसिकली इंटरल्यूकिन 4 क्या करता है आके, इंटरल्यूकिन 4 आके करता है कि उसने क्या बनाना है, आई जी जी बनानी है ना। आई जी एम के ऊपर सी mu लगा हुआ था ना, वो सी mu को हटा के क्या लगा देगा, सी gamma लगा देगा। क्या लगा देगा? तो ये क्या बन जाएगी, आई जी जी होगी क्लास स्विचिंग कि आई जी एम से क्या बन गई है, आई जी जी बन गई है। तो इंटरल्यूकिन 4 बेसिकली ये काम करता है कि जो उसका Fc segment है उसको आके चेंज करता है। After activation, the B cell switches its class from IgM or IgD present on its surface to IgA, IgE or IgG due to replacement of C mu and C delta जो कि उसकी सरफेस पर होते हैं segments to of, uh, uh, of any other, uh, heavy chain segments on the Fc region like C alpha लगेगा तो IgA बन जाएगा, C epsilon बनेगा तो Ig और C gamma लगेगा तो IgG बन जाएगा। Same variable heavy chain but different
light
constant chain. Constant chain different हो रही है, Fc segment change हो रहा है, लेकिन फैब रीजन क्या है वो चेंज नहीं हो रहा, वो वेरिएबल रीजन उसका सेम है, जबकि उसका जो कांस्टेंट रीजन है वो क्या हो रहा है, तब्दील हो रहा है। तो इस तरह इसकी क्या हो रही है, क्लास स्विचिंग हो रही है। इंटरल्यूकिन 5 कैसे क्लास स्विचिंग कराएगा IgM की, क्या करेगा ये यहाँ पे आके, एनीवन?
मैंने बताया था इंटरल्यूकिन 5, ये उल्टा दिल या अरेबिक 5, ये ए आके बनाएगा। क्या आके बनाएगा? ए। तो ए कैसे बनाएगा आके? वेरी गुड, यहाँ पे सी mu एफ सी को हटाएगा और क्या लगा देगा? सी alpha. तो ऑटोमेटिक IgM क्या बन जाएगा? IgA बन जाएगा। तो इस तरह इंटरल्यूकिन 5 आके IgA बनाता हूं। समझ आ गया है? कोई चीज रह गई हो? कोई चीज रह गई हो? हाँ,
बैड म्यूटेशन और
मॉडरेट म्यूटेशन है
मॉडरेट म्यूटेशन में ज़रा भी रिएक्शन नहीं होगा।
नहीं, उसमें वो पहचान लेगा उसको, एंटीजन मुकम्मल तौर पर उसमें आके फिट नहीं बैठेगी। देखिए कहां पे गया, हमारी डायग्राम नीचे होगी।
मॉडरेट
तो ये देखें इसका नीचे वाला हिस्सा तो फिट आ रहा है, क्या ऊपर वाला फिट आ रहा है? नहीं, तो कुछ हिस्सा फिट आ रहा है तो कुछ हिस्सा फिट नहीं आ रहा, तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं? मॉडरेट म्यूटेशन, यानी मुकम्मल तौर पर ये फिट नहीं आ रहा, तो ये क्या है? मॉडरेट म्यूटेशन है। ये क्या है? बैड म्यूटेशन है। और ये क्या है? गुड म्यूटेशन है। यानी मॉडरेट म्यूटेशन में कुछ ना कुछ आपकी जो है ना वो फिटिंग हो रही होगी, कुछ फिटिंग नहीं हो रही होगी। और कोई सवाल? समझ आ गया है? अच्छा, ये हम बुक लिख रहे हैं, आपको ये बुक कैसी लगी है? डिटेल में लिखी हुई है? मैंने कोई चीज़ ऐसी बताई हो जो बुक में ना लिखी हुई हो? अगर आपको ये नोट्स मिल जाए आप, आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएगा ना फिर तो। फर्स्ट एड बिल्कुल आपके लिए ईजी हो जाएगी। फर्स्ट एड, फर्स्ट एड की जो बुक है, ये हमने फर्स्ट एड को लिखा हुआ है, तो बिल्कुल ईजी हो जाएगी। फर्स्ट एड की थोड़ी सी रीडिंग कराऊं, ये वाला टॉपिक जो वहां पे लिखा हुआ है कि काफी है, आप लोग खुद कर लेंगे रीडिंग फर्स्ट एड से? चलें ठीक है, आप लोग फर्स्ट एड से खुद कर लीजिएगा। बिलीव मी, आप फर्स्ट एड से जब रीडिंग करेंगे कोई भी चीज़ आपके लिए नहीं रहेगी। अगर कोई रह जाती है तो आप नेक्स्ट क्लास में आके क्वेश्चन कर सकते हैं। जब आप फर्स्ट एड की रीडिंग करेंगे तो आपको ये बड़ा आसान सा लगेगा कि फर्स्ट एड तो ईजी हो गई है, हलवा बन गई है। ठीक है, और अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ख्याल रखें।